भारत के संविधान के आर्टिकल इक्कीस में बताया गया है कि हम लोग इंसान हैं, कोई कुत्ता या बिल्ली या किसी भी तरह के जानवर नहीं है। शायद इसे हम लोगों ने इतना गंभीरता से ले लिया है कि हम खुद को तो इंसान बोल रहे हैं, लेकिन जानवरों से भी बदतर काम करने पर उतर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं उत्तराखंड में चल रहे अमानवीय काम की, जहां पर हजारों की तादाद में घोड़े और खच्चरों की मौत हो रहा है। जय जगन्नाथ दोस्तों, पहले जब लोग हमारे देश के kedarnath और बद्रीनाथ जैसे पवित्र स्थल पर जा रहे थे, उनके दिलों में आस्था थी। लेकिन अगर आज की बात करें, लोग आस्था से ज्यादा जुनून से भरे हुए हैं और अपने इंस्टाग्राम और फेसबुक पर पिक्चर भी शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें कोई बुराई नहीं है, तो फिर दिक्कत क्या है, जरा इस वीडियो को देखिए। इकतीस मार्च को दैनिक जागरण का एक रिपोर्ट आता है, जहां पे वो बताते हैं कि पिछले तेईस दिनों में लगभग चार सौ घोड़े और खच्चर की मौत हो गई। उसके बाद मिरर now के एक रिपोर्ट के मुताबिक kedarnath के दुर्गम एरिया में चढ़ाई के कारण बीस दिनों में लगभग साठ घोड़ों की मौत हो गई। और उस रिपोर्ट से यह भी पता चलता है कि घोड़ों के मालिक उनको मारा करते थे। सरकार ने डिवोटीज के लिए सभी अरेंजमेंट्स की है। सरकार, पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन के दावों के मुताबिक kedarnath में सभी अरेंजमेंट्स दुरुस्त है, लेकिन दोस्तों जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां कर रही है। रियलिटी देखें तो kedarnath में तमाम बेजुबान घोड़ों खच्चरों की लाश यहाँ वहां पड़ी हुई नजर आएंगी, जिनके बारे में ना ही उनके मालिक सोचते हैं, ना ही सरकार, ना ही पुलिस प्रशासन। जो घोड़े और खच्चर रोजाना kedarnath की चढ़ाई करते हैं, उनके ऊपर बहुत ही ज्यादा बर्डन होता है और कभी कभी तो अपने क्षमता से अधिक काम करना पड़ता है और आखिर में सही खाना और पानी के अभाव में मर जाते हैं। मैं दोस्तों आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या इन जानवरों की जान की कोई कीमत नहीं है? kedarnath जैसे पवित्र धार्मिक स्थल को व्यवसायियों ने चंद रुपए कमाने के लिए एक व्यवसाय बना लिया है। बाद में जब जांच किया जाता है तो ये पता चलता है कि इन घोड़ों की मौत एक्यूट एब्डोमिनल पेन यानी कि पेट दर्द, पानी की कमी, बर्फीली पानी पीना और अधिक काम करने से हुआ है। दरअसल हाई हिमालयन रीजन पर इन जानवरों को गर्म पानी पिलाया जाता है, लेकिन इस बार फुटपाथ पर गीजर ना होने के कारण इन जानवरों को बर्फीला पानी दिया जा रहा है। जबकि दोस्तों एक घोड़ा या एक खच्चर एक दिन में मिनिमम तीस लीटर गर्म पानी पीता है। kedarnath की जो पैदल मार्ग है उसमें हर दिन लगभग चार हजार से पांच हजार घोड़े और खच्चर यात्रा करते हैं और चालीस प्रतिशत डिवोटीज इन्हीं जानवरों के बदौलत kedarnath पहुंचते हैं। इस साल यात्रा के लिए लगभग आठ हजार दो सौ घोड़ों और खच्चरों का रजिस्ट्रेशन किया गया था, लेकिन इसके अलावा हजारों से भी ज्यादा घोड़ों और खच्चर बिना रजिस्ट्रेशन के पैदल मूव कर रहे हैं। और सबसे ताजुब की बात यह है कि इन जानवरों की देखभाल के लिए एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के तरफ से गौरीकुंड में दो और सोनप्रयाग में बस एक ही डॉक्टर को तैनात किया गया है। पास्ट में रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट के चीफ वेटनरी ऑफिसर के पद पर तैनात रहे डॉक्टर रमेश चंद्र नितवाल का ये कहना है कि पानी के अभाव के कारण मालिक लोग पैदल चल रहे घोड़ों और खच्चरों को ग्लेशियर के पानी पीने पर मजबूर करते हैं और गर्म पानी ना मिलने के कारण उनके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। वहीं दूसरे तरफ घोड़े और खच्चर जनरली हरी घास खाते हैं, लेकिन इसके अभाव के कारण इनके मालिक लोग इनको भूसा, गुड़ और चना खाने के लिए देते हैं, जिसके चलते इन जानवरों के इंटेस्टाइन में लम्प्स बन जाती है और आखिर में ये जानवर पेशाब करना बंद कर देते हैं। तो आखिर में उत्तराखंड हाईकोर्ट ने char dham यात्रा में इस्तेमाल किए गए घोड़े खच्चरों के साथ मिसट्रीटमेंट, मौत का आरोप लगाने वाली पी I L पर स्टेट गवर्नमेंट से और रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी और चमोली डिस्ट्रिक्ट के मजिस्ट्रेट से जवाब मांगा है। मैं आपको यहाँ पे और एक चीज बताना चाहूंगा, तमिलनाडु में jallikattu और कर्नाटका में कंबाला जैसे बुल रेस ऑर्गेनाइज कराई जाती है। दो हज़ार चौदह में फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने Animal Welfare Board of India versus A Nagaraj और अन्य केसेस के चलते एक डिटेल्ड और वेल रीजन जजमेंट पारित किया, जिसमें jallikattu और बुल रेस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया, क्योंकि इसे भारत के संविधान के साथ साथ Prevention of Cruelty to Animal Act उन्नीस सौ साठ के तहत जानवरों को दिए गए अधिकारों का उल्लंघन माना गया। इसके बाद फिर से महाराष्ट्र, कर्नाटका और तमिलनाडु जैसे राज्य पी सी ए एक्ट को संशोधन करके फिर से बुल रेस शुरू कर देते हैं। और यहीं पे जिक्र आता है एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जिसका नाम है peta और इसका फुल फॉर्म है People for Ethical Treatment of Animals. इस ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर अमेरिका में है और ये बेसिकली एनिमल राइट्स के लिए काम करता है। फाइनली दोस्तों, peta india ने दो हज़ार बीस में पंद्रह से लेकर उन्नीस जनवरी तक तमिलनाडु राज्य में आयोजित सेवन jallikattu इवेंट्स में प्रत्यक्षदर्शियों की जांच की, जिसमें जानवरों के प्रति बड़े पैमाने पर क्रुएल्टी के सबूत सामने आए। jallikattu के दौरान पार्टिसिपेंट्स बुल को फिजिकली और मेंटली हरास किया करते हैं और कभी-कभी तो इंसान और जानवरों के जीवन खतरे में आ जाता है। बुल्स को दौड़ाने के लिए उनके ऊपर अत्याचार भी किया जाता है, जिसके लिए वो फिजिकल रूप से डिजाइन नहीं किए गए हैं। मदुराई, तिरुचिरापल्ली और डिंडीगल जैसे जिले में जब jallikattu ऑर्गेनाइज किया गया, वहां से हमें जो तस्वीर और वीडियोस मिले दोस्तों, उसमें से साफ ये पता चलता है कि बैलों को रस्सियों से मारा जाता है, कील लगे लकड़ी के डंडों से भी मारा जाता है और उन पर कूदते हुए उनको मजबूर कर दिया जाता है कि वो उस रेस में पार्टिसिपेट कर पाए। उनकी पूंछों को बुरी तरह से काटा और मरोड़ा जाता है और एग्जॉस्टेड और डिहाइड्रेटेड बुल्स को बिना आराम और खाना के बिना कई घंटों तक खड़ा करके उन्हें रेस में पार्टिसिपेट करने के लिए मजबूर किया जाता है। अभी तक जितना मैंने आपको बताया वो अबाउट इंडिया था। इसके अलावा बी बी सी के एक साल के रिसर्च में इंडोनेशिया से अमेरिका तक फैले एक sadistic global monkey torture ring stretch का खुलासा हुआ है। और सबसे चौंकाने वाली रिपोर्ट ये था, वर्ल्ड सर्विस को अमेरिका, ब्रिटेन और अन्य जगहों से सैकड़ों कस्टमर्स मिले जो इंडोनेशियाई लोगों को फिल्म में लंबी पूंछ वाले मकाओ के बच्चे को यातना देने और मारने के लिए एक ह्यूज अमाउंट पे कर रहे थे। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि kedarnath में घोड़े और खच्चरों के ऊपर किस तरह से अत्याचार किया जा रहा है और सरकार को इसके ऊपर जितना जल्दी हो सके स्टेप्स लेना बहुत जरूरी है।
तो आशा करता हूं इस वीडियो से आपको बहुत सी जानकारी मिला होगा। मिलते हैं और एक वीडियो में, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद।